Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एजुकेटर। कैसे हैं आप सब लोग? I hope everybody is doing well. मैं भी बहुत बढ़िया हूँ और बहुत मज़े में हूँ। और इतनी अच्छी बात से चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी class 12th की Flamingo बुक का fourth chapter which is the rattrap by Selma Lagerlof. तो आज हम फोर्थ चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं the rattrap. और जब हम इस चैप्टर को स्टार्ट करेंगे उससे पहले मैं आपको इस चैप्टर के ऑथर के बारे, बारे में बताऊंगी और उससे आपको इंट्रोड्यूस कराऊंगी। सेल्मा लैगरलॉफ जो थी वो 1858 में इनका बर्थ हुआ था एंड 1940 में इनकी डेथ हो गई थी। She was a Swedish writer whose stories have been translated into many languages. तो ये स्वीडिश राइटर थी, यानी कौन सी कंट्री से बिलोंग करती थी? स्वीडन। एंड इनकी जो स्टोरीज थी काफ़ी फेमस रही हैं, इसलिए इनकी स्टोरीज को अलग-अलग लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट करके ऑलमोस्ट हर कंट्री के लोगों ने पढ़ा है। This story is set in the middle of the mines of Sweden, which are rich in iron ore. तो ये जो स्टोरी आज हम पढ़ने वाले हैं the rattrap, इसकी सेटिंग यानी ये कहाँ पे, अ, आपको पूरी बताई गई है, माइंस ऑफ स्वीडन, यानी स्वीडन के माइंस, खदानों के बीच में बताई गई है। और जहाँ से आपको क्या मिलता है, आयरन ओर, यानी आयरन ओर मिलता है, लोहा मिलता है आपको। It gives us the message that love and acceptance can reform people. ये जो स्टोरी है हमें क्या मैसेज देगी? हमें ये इस मैसेज देगी कि अगर किसी इंसान को एक्सेप्टेंस दी जाए, यानी उसको ऐसे ही जैसा वो है उसको एक्सेप्ट किया जाए, लव दिया जाए, उसको रिस्पेक्ट दी जाए, तो एक ख़राब इंसान भी रिफॉर्म हो जाएगा, यानी कि चेंज हो जाएगा इनटू अ गुड पर्सन। तो अगर कोई ऐसा इंसान जो कि चोर है, जो कि ख़राब इंसान है, जो कि एक शायद क्रिमिनल है, अगर उसको लाइफ में एक्सेप्टेंस मिलेगी, रिस्पेक्ट मिलेगा, लव मिलेगा, थोड़ा मोटिवेशन एंड गाइडेंस मिलेगा, तो वो भी अपने आप को चेंज कर देगा। Okay, so this was all about our author. Introduction of the chapter. Chapter को इंट्रोड्यूस करने से पहले मैं आपको चैप्टर का एक छोटा सा ओवरव्यू देती हूँ। ये जो चैप्टर है ये एक रैट ट्रैप सेलर के बारे में है। रैट ट्रैप क्या होता है? जो चूहा पकड़ने वाला जो चूहेदानी होती है ना, उसे हम कहते हैं रैट ट्रैप। हम क्या करते हैं, वो चूहेदानी में एक चीज़ का टुकड़ा या कुछ खाने की अच्छी चीज़ रख लेते हैं, या पोर्क यानी कोई मीट का टुकड़ा रख लेते हैं। तो जो चूहा होता है, जो रैट होता है, वो क्या होता है, उस चीज़ के पीस से या फिर उस, अ, मीट के पीस से अट्रैक्ट होते हुए उस चूहेदानी में, उस रैट ट्रैप में आता है। और जैसे ही वो खाने के लिए आता है, वो रैट ट्रैप अपना जो, जो उसका जो, अ, लोहे का वो जो द-, दरवाज़ा होता है वो अपना यूँ बंद कर देता है, शट कर देता है। तो क्या होता है, जो अट्रैक्ट होके आया है माउस वो फंस गया उस चूहेदानी में, रैट ट्रैप में फंस गया। तो वही होता है रैट ट्रैप। तो यहाँ पे एक वैगाबॉन्ड है, वैगाबॉन्ड यानी कि एक ऐसा, भिखारी है या एक ऐसा इंसान है जो हमेशा फटे पुराने कपड़े पहनता है, वो बहुत गरीब है, उसका इस दुनिया में कोई भी नहीं है, वो अकेला है। वो क्या बेचता है? वो रैट ट्रैप्स बेचता है, यानी चूहेदानी बेचता है। लेकिन चूहेदानी बेचने से, रैट ट्रैप सेल करने से उसका कोई भी फ़ायदा नहीं होता। तो वो क्या करता है, और भी दो तीन चीज़ें करता है, छोटी मोटी चोरी कर लेता है या बेगिंग यानी भीख मांग लेता है। इस तरीके से अपनी लाइफ को स्पेंड करता है। तो एक दिन वो सोचता है कि ये जो पूरा वर्ल्ड है, ये जो पूरी दुनिया एक रैट ट्रैप की तरह है, ये हम इंसानों को अच्छे अच्छे कंफर्ट्स ऑफ लाइफ दिखाता है, जैसे कि अच्छी अच्छी कार्स, अच्छा अच्छा फूड, अच्छे अच्छे घर बंगले, अच्छे अच्छे होटल्स, सब अच्छी अच्छी चीज़ें हमें ये जो दुनिया है, ये जो दुनिया एक रैट ट्रैप है और इसमें जितनी अच्छी अच्छी चीज़ें वो बेट है। बेट यानी कि किसी को चारा देने के लिए, किसी को अट्रैक्ट करने के लिए जो रखी जाती है। तो ये जितने भी कंफर्ट्स ऑफ लाइफ हैं ये एक तरीके से बेट हैं और हम लोग इनसे अट्रैक्ट हो जाते हैं और एक माउस की तरह इस दुनिया के जाल में, इस दुनिया के रैट ट्रैप में फंस जाते हैं। तो यहाँ पे हमें जो ऑथर है वो समझाना चाह रही हैं कि ये दुनिया जो है हमें इसके कंफर्ट्स में फंसना नहीं है, क्योंकि अगर आप एक बार फंस गए तो आप इसमें से निकल नहीं पाओगे, आपको इन सब चीज़ों की आदत पड़ जाएगी। तो ये जो चैप्टर उस रैट ट्रैप सेलर के बारे में ही है। ओके, सो अब चैप्टर हम समझते हैं क्या है और फिर इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं। The Rat Trap is a story that gives us a psychological insight into human nature. तो रैट ट्रैप एक ऐसी स्टोरी है जो हमको साइकोलॉजिकल इंसाइट दे रही है, यानी कि एक इंसान का साइकोलॉजी कैसी होती है, वो क्या क्या चीज़ें सोचता है। The author highlights how greed for material things entraps human beings. तो ऑथर बताते हैं कि जो ग्रीड है, जो लालच है मटीरियल थिंग्स की, इस दुनिया की अच्छी अच्छी चीज़ें, अच्छा खाना, फूड, कार, बिल्डिंग्स, होटल्स, ये सब चीज़ें एक ह्यूमन बीइंग को क्या करते हैं, एंट्रैप कर लेती है, यानी अपने अंदर जकड़ लेती है, पकड़ लेती है। The story upholds the belief that the essential goodness of the human being can be awakened through love and understanding. तो स्टोरी इस चीज़ में बताती है हमें, ये एक्सप्लेन करती है कि कोई इंसान जो अगर बैड एक्टिविटीज़ में या फिर थीफ थीवरी यानी चोरी में अगर इन्वॉल्व है या किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व है, तो उसके अंदर जो अच्छाई है, उसकी गुडनेस, उसको अवेकन किया जा सकता है, यानी कि उसको दोबारा से जगाया जा सकता है। और कैसे जगाया जा सकता है? अगर आप उसको लव दो, एक्सेप्टेंस दो और अंडरस्टैंडिंग, यानी आप उसको अंडरस्टैंड करो कि वो चाहता क्या है, तो वो इंसान इजीली ट्रांसफॉर्म हो सकता है खराब इंसान से अच्छे इंसान में। It brings into focus the idea that the world is a rat trap. तो वो ये रैट ट्रैप क्या सोचता है कि ये जो पूरा वर्ल्ड है, ये पूरी दुनिया एक रैट ट्रैप की तरह है, इसमें अच्छे अच्छे कंफर्ट्स ऑफ लाइफ जो है हमें क्या करते हैं, अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं और हम ह्यूमंस इन चीज़ों में फंस जाते हैं, ट्रैप हो जाते हैं। Riches, joys, shelter and food are the baits to trap mankind. तो क्या क्या कंफर्ट्स ऑफ लाइफ हमें दिखते हैं जो इंसान, हर मैनकाइंड यानी इंसानियत जो है उसमें ट्रैप हो जाती है ना, फंस जाती है। पैसा, खुशी, अच्छे अच्छे बड़े बड़े शेल्टर्स एंड घर, अच्छा अच्छा खाना, तो ये सब एक बेट यानी एक चारे की तरह किसी को अट्रैक्ट करने के लिए ये सब चीज़ें यूज़ होती हैं।
लेसन एक्सप्लेनेशन। अब यहाँ से हम डिटेल में हमारे लेसन को एक्सप्लेन करेंगे, आपको मैं समझाऊंगी और जो भी साथ में डिफिकल्ट ग्लॉसरी वर्ड्स हैं वो भी हम कवर करते चलेंगे। So let's begin. Once upon a time there was a man who went around selling small rat traps of wire. तो एक बार एक इंसान था जो क्या बेचता था, रैट ट्रैप्स बेचता था और उसके रैट ट्रैप्स किस चीज़ से बने होते थे, वायर की, यानी कि वायर वायर ऐसे पूरे साइड में होती थी, इस तरीके से ऐसे वायर्स होती थी इसमें। He made them himself at odd moments. Odd moments मतलब a short period of free time. तो ये रैट ट्रैप्स जो है, ये रैट ट्रैप सेलर खुद बनाता था और कब बनाता था, जब भी इसको फ्री टाइम मिलता था या फिर वो खाली बैठा रहता था, कोई काम नहीं होता, तो उस टाइम बैठ के रैट ट्रैप्स बनाता था। From the material he got by begging in the stores और द और the big farms. तो ये रैट ट्रैप बनाता था फ्री टाइम में और किन चीज़ों से बनाता था, वायर्स से। और ये वायर्स इसको कहाँ से मिलती थी, ये वायर्स इसको मिलती थी बेगिंग से या फिर बिग फार्म्स, जो थोड़ा बहुत पैसा ये भीख मांग के भी कमाता था उस पैसे से, या बिग बिग फार्म्स और स्टोर्स में से जो चीज़ें ये चुरा लेता था या जो चीज़ें उनसे मांग लेता था, उन चीज़ों की मदद से ये अपने रैट ट्रैप्स को बनाता था। तो इससे हमें ये पता चलता है कि जो रैट ट्रैप सेलर है ये बहुत गरीब है, इसने रैक्स रैक्स पहने हुए हैं, यानी फटे पुराने कपड़े पहने हुए हैं, और क्योंकि रैट ट्रैप बेच के इसका गुजारा नहीं होता था तो ये छोटी मोटी चोरियां और छोटी मोटी बेगिंग्स यानी भीख भी मांगता था। But even so, the business was not specially profitable, so he had to resort to both begging and petty thievery. तो इसका जो बिजनेस था रैट ट्रैप्स बेचने का, वो इसके लिए इनफ नहीं था इसको जिंदा रखने के लिए, सर्वाइव करने के लिए। तो ये भीख भी मांगता था यानी बेगिंग करता था और एंड पिटी थीवरी यानी छोटी मोटी चोरियां भी करता था। To keep body and soul together which means to be alive, अपने आप को जिंदा रखने के लिए ये सब काम भी करता था, क्योंकि सिर्फ रैट ट्रैप बेच के पैसा इसको पूरा इनफ नहीं लगता था, सफिशिएंट नहीं था। Even so his clothes were in rags, his cheeks were sunken and the hunger gleamed in his eyes. Sunken का मतलब क्या होता है? लोअर्ड यानी दबे हुए, धसे हुए अंदर की तरफ। ग्लीम्ड का मतलब शोन, कोई चीज़ जब दिखती है। तो वो बोल रहे हैं कि उसके जो कपड़े थे वो बिल्कुल फटे पुराने थे, वो बहुत गरीब था, और जो उसके चीक्स थे वो संकिन थे यानी अंदर की तरफ धसे हुए थे। मे बी कि वो बहुत वीक है और खाना पीना अच्छे से नहीं मिल रहा है, न्यूट्रिशियस न्यूट्रिशंस उसको अच्छे से नहीं मिल रहे हैं, इसलिए पतले होने की वजह से उसके जो चीक्स हैं, जो गाल है, वो अंदर की तरफ धस गए हैं। और हंगर यानी जो भूख है वो उसकी आंखों में दिखाई देती है, यानी ग्लीम होती है कि दिखता है उसकी आंखें देख के कि ये इंसान कितना ज़्यादा हंग्री है यानी भूखा है।
No one can imagine how sad and sad and monotonous life appeared to such a vagabond who plods along the road left to his own meditations. Monotonous का मतलब क्या होता है? बोरिंग। ओके, वेगाबॉन्ड का मतलब क्या होता है? वेगाबॉन्ड मीन्स होमलेस वॉन्डरर, एक ऐसा आदमी जिसका कोई घर नहीं है और वो इधर उधर वॉन्डर करता है, यानी भटकता रहता है। जहाँ भी जगह मिल जाएगी वहाँ पे अपना, अ, रात में सो जाएगा, जहाँ भी जगह मिल जाएगी बैठ के खा लेगा। तो जो ऐसा इंसान जो इधर उधर भटकता है और उसका कोई घर नहीं होता, उसे हम कहते हैं वेगाबॉन्ड। प्लॉड्स का मतलब क्या होता है? वॉक्स हेविली। आप इतने थके हुए हो, मेंटली आप इतने ज़्यादा स्ट्रेन्ड हो, टेंशन में हो या भूखे हो कि आपसे चलते भी नहीं बन रही हो और हैवी स्टेप्स यानी भारी भारी कदम ले रहे हो, एकदम ड्रैग कर करके धीरे धीरे। और मेडिटेशंस का मतलब यहाँ पे है आपके थॉट्स, आपके विचार। तो यहाँ बोला जा रहा है कि कोई इमेजिन भी नहीं कर सकता कि इस वेगाबॉन्ड यानी इस रैट ट्रैप सेलर की लाइफ कितनी सैड है, कितनी दुखी है और कितनी मोनोटोनस है, यानी कितनी बोरिंग है इसकी लाइफ। और वो क्या करता है, वो रोड पे हैवी हैवी स्टेप्स लेके चलता है। क्यों? क्योंकि वो बहुत थका हुआ है, अपनी सैडनेस से परेशान है और अपने ही मेडिटेशंस में चल रहा है रोड पे, यानी अपने ही उसके दिमाग में थॉट्स आ रहे हैं, कुछ ख्याल आ रहे हैं उसके दिमाग में। But one day this man had fallen into a line of thoughts which really seemed to him entertaining. एक दिन ऐसे ही रोड पे चल रहा था रैट ट्रैप सेलर और इसके दिमाग में कुछ लाइन ऑफ थॉट्स आए, यानी कि कुछ सीरीज ऑफ थॉट्स, एक के बाद एक कुछ ना कुछ विचार, कुछ ख्याल इसको आते रहे और वो थॉट्स जो है इसको बहुत एंटरटेनिंग लगे, यानी इसको बहुत मज़ा आ रहा था सोच के इन थॉट्स के बारे में। क्या थे वो थॉट्स, आइए देखते हैं। He had naturally been thinking of his rat traps when suddenly he struck by the idea that, तो वो अप-, वो जब चल रहा था तो वो अपने रैट ट्रैप्स के बारे में सोच रहा था कि मैं कैसे रैट ट्रैप्स बनाता हूँ और रैट ट्रैप्स कैसे होते हैं। और सडनली उसके दिमाग में एक आइडिया आया, एक थॉट आया that the world about him, the whole world with its lands and seas, its cities and villages was nothing but a big rat trap. तो इसको क्या लगा, ख्यालों में क्या ख्याल आया इसको, विचार कि ये जो पूरी दुनिया है, इस दुनिया में जितने भी लैंड है, जितना भी सी है, बड़ी बड़ी सिटीज़ हैं, विलेजेस हैं, ये सब कुछ नहीं है, एक रैट ट्रैप है। क्या है? एक बड़ा सा रैट ट्रैप, यानी एक चूहेदानी की तरह है जो किसी भी इंसान को अपनी अच्छी अच्छी चीज़ों को दिखा के अट्रैक्ट करके उसको पकड़ लेती है, यानी कि ट्रैप कर लेती है। It had never existed for any other purpose than to set baits for people. तो ये जो रैट ट्रैप सेलर है वो सोच रहा है कि ये जो वर्ल्ड में इतनी अच्छी अच्छी चीज़ें हैं, इसका यहाँ वर्ल्ड में होने का कोई मतलब नहीं है, सिर्फ एक रीज़न है कि ये एक बेट की तरह, यानी किसी इंसान को अट्रैक्ट करने की तरह इस दुनिया में है।
It offered riches and joys, shelter and food, heat and clothing, exactly as a rat trap offered cheese and pork, and as soon as anyone let himself to be tempted to touch the bait, it closed in on him, and then everything came to an end. Tempted का मतलब क्या होता है? अट्रैक्टेड। जब आप किसी चीज़ को देख के अट्रैक्ट होते हो, आकर्षित होते हो कि हम उस चीज़ को जाके ले लें। और बेट का मतलब क्या होता है? मैंने जैसा आपको बताया था, food placed on a hook to trap a rat. Here it is referred to the comforts of life which is offered to the rat, uh, to trap someone. तो बेट क्या होता है? ये एक rattrap है, यानी एक चूहा पकड़ने वाला है। और यहाँ पे क्या रखा हुआ है? यहाँ पे मान लीजिए एक चीज़ का पीस रखा हुआ है, ओके, ये चीज़ का पीस है। अब ये जो चूहा है, ये अगर जैसे इस चीज़ को या पोर्क यानी मीट के पीस को खाने आ रहे हैं, तो जो हुक है इस तरीके का, जो आप ये हुक देख रहे हैं, ये हुक नीचे हो जाता है और जो रैट है इसमें फंस जाता है और फंस जाता है और अट्रैक्ट होके अपनी, अपनी लिए ही मुसीबत क्रिएट कर लेता है। तो यहाँ पे rattrap क्या बता रहा है? यहाँ पे बता रहा है rattrap सेलर कि ये जो दुनिया है ये हमको रिचेस यानी अच्छी अच्छी महंगी महंगी चीज़ें, खुशियाँ, शेल्टर, फूड, हीट यानी अच्छा, हीट का मतलब यहाँ पे क्या है? गुड सनलाइट, अच्छे अच्छे कपड़े, ये सब हमें ऑफर कर रही है ये दुनिया की चीज़ें। और हम क्या बन रहे हैं? हम एक रैट बन जा रहे हैं, उस चूहे की तरह जो इन सब चीज़ों से क्या हो रहे हैं? अट्रैक्ट हो रहे हैं। जैसे कि एक चूहा अट्रैक्ट हो जाता है चीज़ के पीस या पोर्क के पीस से, वैसे ही हम इंसान इस दुनिया की हर अच्छी अच्छी चीज़ों से अट्रैक्ट हो रहे हैं, यानी कि हम भी फंस जाते हैं इन अच्छी चीज़ों में, इन कंफर्ट्स ऑफ लाइफ में। सो, जो rattrap सेलर है वो इस पूरी दुनिया को कंपेयर कर रहा है एक rattrap से, और हम इंसानों को कंपेयर कर रहा है इस चूहे से, और जो चीज़ और पोर्क का पीस, जो खाने की चीज़ रखी हुई है चूहे के लिए, उसे कंपेयर कर रहा है इस दुनिया की कंफर्ट्स ऑफ लाइफ से। ओके, और वो कह रहे हैं कि जब हम लोग इन सब चीज़ों से अट्रैक्ट होकर इस rattrap में फंस जाते हैं तो everything came to an end, और हम सबके लिए उस टाइम पे सब कुछ खत्म हो जाता है क्योंकि हम फंस जाते हैं, हम कहीं बाहर नहीं निकल सकते। The world had of course never been very kind to him, so it gave him unwanted joy to think ill of its, uh, ill of it in, in this way. Unwanted का मतलब क्या होता है? अनयूजुअल, जो यूजुअली होता नहीं है। तो ये जो दुनिया है उसने हमेशा इस वेगाबॉन्ड को एक्सेप्ट नहीं किया, प्यार नहीं दिया। मतलब ये जब भी किसी के घर जाता था, डोर, डोर नॉक करता था कि कुछ खाने को दे दो क्या, तो कोई इसको एक्सेप्ट नहीं करता था, भगा देते थे सब इसको, इसका कोई घर नहीं था। तो क्योंकि इस दुनिया ने, दुनिया इसके लिए कभी काइंड नहीं थी, कभी इस दुनिया वालों ने इसकी हेल्प नहीं करी, इससे अच्छे से बिहेव नहीं किया, तो इसको ये थॉट्स जब दिमाग में आ रहे थे कि दुनिया एक वर्ल्ड ये जो है ये ट्रैप की तरह है, rattrap की तरह है, इसको ये सोच के बहुत खुशी हो रही थी। इसलिए खुशी हो रही थी क्योंकि इसको लग रहा था ये सारे लोग जो मुझे पसंद नहीं करते, अच्छा है, ये सब इस दुनिया के कंफर्ट्स में फंस गए हैं और इसमें ट्रैप हो जाएंगे, इसमें फंस जाएंगे। तो इन लोगों के बारे में जिन्होंने कभी इसको एक्सेप्ट नहीं करा दुनिया वालों ने, उनके बारे में सोच के बहुत खुश हो रहा था, बहुत विकेट फीलिंग आ रही थी इसके दिमाग में।
It became a cherished pastime of his during many dreary ploddings to think of people he knew who had let themselves to be caught in the dangerous snare and of others who were still circling around it. Cherished का मतलब क्या होता है? फेवरेट। ड्रियरी का मतलब क्या होता है? स्केरी, कोई चीज़ जो डरावनी होती है। प्लॉडिंग्स का मतलब क्या होता है? Work heavily due to hard work. And snare का मतलब क्या होता है? ट्रैप, कोई ऐसी चीज़ जो आपको जकड़ ले। तो यहाँ पे रैट ट्रैप सेलर सोचता है, रैट ट्रैप सेलर जो इन लोगों के बारे में सोचता है और खुश होता है कि अच्छा ये लोग इस रैट ट्रैप में फंस जाएं, दुनिया के इस ट्रैप में फंस जाएं ये लोग। और ये जो चीज़, ये जो थॉट इसके दिमाग में आता था, ये इसका सबसे फेवरेट थॉट था, चेरिश थॉट, यानी इसको सोच सोच के इसको हमेशा खुशी मिलती थी कि कितना डरावनी इस दुनिया के लोगों के लिए ये वर्ल्ड बनने वाला है, क्योंकि ये लोग इस वर्ल्ड में, इस रैट ट्रैप में फंसने वाले हैं। और ये कब सोचता था? जब ये बहुत मेहनत करके थक हार के हैवी हैवी स्टेप्स लेता था रोड पे, तब ये सब चीज़ें, ये फेवरेट थॉट्स होते, होते थे इसके और इसके दिमाग में आते थे। और इसको बहुत अच्छा लगता था सोच के कि ये जो लोग अपने बारे में सोचते हैं कि हम तो बहुत लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं, ये एक डेंजरस ट्रैप में फंसने वाले हैं और इसमें से कुछ तो ऐसे हैं जो अभी भी इस रैट ट्रैप में सर्कल कर रहे हैं। ये रैट ट्रैप है फॉर एग्जाम्पल और ये इसका हुक है, इसके अंदर कुछ लोग तो फंस चुके हैं और कुछ लोग अभी भी धीरे धीरे जो है इसके अराउंड सर्कल कर रहे हैं, इस तरीके से सर्कल कर रहे हैं, यानी अभी भी धीरे धीरे इनकी तरफ अट्रैक्ट होने की कोशिश कर रहे हैं दुनिया के कंफर्ट्स की तरफ, लेकिन अभी फंसे नहीं है। तो बहुत खुशी हो रही है रैट ट्रैप सेलर को सोच के कि कुछ तो लोग फंस गए हैं रैट ट्रैप में, अच्छी बात है, और कुछ अभी भी सर्कल अराउंड कर रहे हैं, यानी धीरे धीरे अट्रैक्ट होना शुरू कर रहे हैं और एक दिन वो भी फंस जाएंगे इस रैट ट्रैप में। तो ये सोच के उसको बहुत खुशी होती थी क्योंकि ये लोगों ने कभी इसको एक्सेप्ट नहीं किया था। One dark evening, as he was trudging along the road, he caught sight of a little grey cottage by the roadside, and he knocked on the door to ask shelter for the night. Nor was he refused. तो एक दिन शाम के समय, इवनिंग के समय, जब वो ट्रज कर रहा था, ट्रजिंग यानी कि walk with heavy steps, again वो बहुत थका हुआ था, धीरे धीरे भारी स्टेप्स ले रहा था, तो उसने क्या देखा, उसने रोड के पास में ग्रे कलर का कॉटेज देखा। कॉटेज यानी इस तरीके से छोटा सा ग्रे कॉटेज, छोटी सी हट टाइप का उसने देखा जो कि वुडन होता है, लकड़ी का बना हुआ था। तो उसने क्या किया, उस डोर पे नॉक किया और बोला कि मुझे एक रात के लिए शेल्टर दे दो, यानी कि मुझे यहाँ पे नाइट स्पेंड करने दो, मुझे यहाँ पे रात में सोने के लिए दे दो, फिर मैं सुबह चले जाऊँगा। एंड उसके सरप्राइज से, ऐसा यूजुअली लोग उसको क्या करते थे, इग्नोर कर देते थे, लेकिन यहाँ पे उसको जिस भी इंसान ने कॉटेज का डोर खोला था उसने उसको अंदर आने से रिफ्यूज़ नहीं किया, यानी मना नहीं किया, उसको welcome किया कि बोला आ जाओ।
Instead of the sour faces which ordinarily met him, the owner, who was an old man without wife or child, was happy to get someone to talk to in his loneliness. तो यूजुअली जब भी ये किसी के घर के दरवाजे को नॉक करता था तो लोगों के सार फेसेस होते थे, यानी अनफ्रेंडली फेसेस। लोग बहुत गंदा सा चेहरा बनाते थे और इसको भगा देते थे कि जाओ जाओ, हमें नहीं चाहिए, हमें नहीं चाहिए कि तुम आओ और हमारे घर में रहो। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ था, यहाँ पे जो ग्रे कॉटेज का ओनर था वो उसने welcome किया किसका, रैट ट्रैप सेलर के, कि आ जाओ। उसको धक्का भगा, धक्का मार के भगाया नहीं उसको। ये जो ओल्ड मैन था इस ग्रे कॉटेज का ओनर, उसकी कोई वाइफ नहीं थी, उसके कोई बच्चे नहीं थे। तो वो क्या था, बहुत लोनली था, बहुत अकेला रहता था अपनी लाइफ में। और इसलिए जैसे ही उसने इस रैट ट्रैप सेलर को देखा तो वो बहुत हैप्पी हो गया, बहुत खुश हो गया कि चलो थोड़ी देर के लिए कोई मेरे साथ आया मेरी लोनलीनेस में, मतलब मेरे अकेलेपन में मेरे साथ आके बैठेगा, मुझसे बात करेगा तो मेरा टाइम अच्छे से स्पेंड होगा। इसलिए उसने उसको welcome किया। Immediately he put the porridge pot on the fire and gave him supper. तो जैसे ही रैट ट्रैप सेलर घर में आया, उस ओल्ड मैन ने क्या किया, उस ओल्ड मैन ने पॉरेज यानी खिचड़ी जो थी वो गैस पे इस तरीके के पॉट पर चढ़ा दी ताकि उसके लिए शाम का खाना तैयार हो जाए। किसके लिए? रैट ट्रैप सेलर के लिए भी और ओल्ड मैन के लिए भी। Then he carved off such a big slice from his tobacco, tobacco roll that it was enough for both, both for the stranger's pipe and his own. फिर क्या किया इस ओल्ड मैन ने, उसने कार्व्ड ऑफ किया, यानी to divide something into parts. इसके पास एक बड़ा सा ऐसा रोल होगा और ये जो रोल है वो क्या होगा, टबैको का रोल होगा। तो उसमें से इसने एक बड़ा सा स्लाइस निकाला और उसको टू पार्ट्स में डिवाइड किया और हाफ उसने खुद लिया और हाफ उसने इस रैट ट्रैप सेलर को दिया। तो उसने क्या दो चीज़ें करी रैट ट्रैप सेलर को welcome करने के लिए। पहला उसने पॉरेज तो जो था वो कुक करना स्टार्ट किया उसके शाम के सपों के लिए, और दूसरे उसने अपना टबैको का भी स्लाइस उसके साथ शेयर किया। Finally he got out and pack of cards and played jollis with his guest until bed time. Jollis क्या होता है? A game played with playing cards. फिर उसने क्या किया, जब खाना वाना खा लिया, फ्री होके दोनों बैठ गए, तो उसने कार्ड्स का, पत्तों का गेम निकाला और, और ये जॉलिस क्या है, इस कार्ड गेम का नाम है। तो ये इन्होंने कार्ड गेम साथ में खेला अनटिल बेड टाइम, यानी जब तक इन लोगों के सोने का टाइम नहीं हुआ ये लोग कार्ड्स खेलते रहे। The old man was just as generous with his confidences as with his porridge and tobacco. Generous का मतलब क्या होता है? लिबरल, काफ़ी फ्रीली अपनी हर बात बता रहा था इस ओल्ड रैट, इस रैट ट्रैप सेलर को। और कॉन्फिडेंसेस यानी कि सीक्रेट्स, सीक्रेट्स बातें।
तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो ओल्ड मैन था, जिस तरीके से इसने इजीली घर में एक रैट ट्रैप सेलर को welcome किया, उसने उसके लिए पॉरेज यानी खिचड़ी बनाई, अपना टबैको शेयर किया, उसी तरह वो इतना जेनरस था, इतना फ्री था हर चीज़ को लेके कि उसने अपनी कॉन्फिडेंशियल बातें, अपनी सीक्रेट बातें भी अब किसको बताना स्टार्ट करी, इस रैट ट्रैप सेलर को, जो कि क्या था, ओल्ड मैन के लिए एक स्ट्रेंजर था। The guest was informed at once that in his days of prosperity, his host had been a crofter at Rams at Ramso Ironworks and had worked on the land. Days of prosperity का मतलब क्या होता है? Those days when he was young. वो ज़माना जब वो यंग हुआ करता था और अब तो वो ओल्ड हो गया है। क्रॉफ्टर का मतलब क्या होता है? A person who works on a rented farm. एक ऐसा पर्सन जो एज अ फार्मर की तरह एक लैंड पे काम करता है या फार्म पे काम करता है और यहाँ पे काम करने के लिए उसको अपने ओनर को कुछ रेंट देना पड़ता है। ओके, सो यहाँ पे क्या बताया ओल्ड मैन ने रैट ट्रैप सेलर को ये बताया कि जब उसके डेज ऑफ प्रॉस्पेरिटी थे, यानी जब वो यंग हुआ करता था, जब वो बहुत एनर्जेटिक होता था, तो वो बहुत काम करता था। और कहाँ काम करता था? रैम्स जो, रैमजो आयरन वर्क्स में, यानी कि ये एक आयरन मिल का नाम है जहाँ पे लोहे की पीसेस को अलग-अलग शेप्स में मोल्ड किया जाता है। तो ये बता रहे थे कि मैं उस वक्त में कहाँ काम करता था, रैमजो आयरन वर्क्स में, और वहाँ पर मैं इस तरीके से लैंड पर काम भी करता था एज अ फार्मर भी, और रैमजो, अ, आयरन मिल में भी मैं काम करता था। और कैसे काम करता था? एक क्रॉफ्टर की तरह, यानी कि मैं एज अ स्मॉल फार्मर काम करता था वहाँ। Now that he was no longer able to do day, day labor, it was his cow which supported him. अब क्या है, अब जो क्रॉफ्टर है वो ओल्ड हो गया है, यानी अब बहुत बूढ़ा हो गया, अब इतने मेहनत का काम नहीं कर पा रहा है। तो अब वो क्या काम करता है अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में? उसके पास क्या है, एक काव है। क्या है? एक काव है उसके पास। Yes, that bossy was extraordinary. तो बॉसी का मतलब क्या होता है? The Latin word bos use for a cow which yields a lot of milk. तो ये एक बॉस क्या है, बी ओ एस, ये एक वर्ड है और ये एक लैटिन वर्ड है जो कि यूज करा गया है काव के लिए जो बहुत ज़्यादा मिल्क प्रोड्यूस करती है। ओके, सो वो कह रहे हैं कि मेरे पास एक बॉसी है, यानी मेरे पास एक काव है जो अब मैं, अ, इसको क्रीमरी बनाने में यूज़ करता हूँ। She could give milk for the creamery every day and last month he had received all of thirty kroner in payment. Creamery क्या होता है? A factory that produces cheese and cream. तो एक ऐसी फैक्ट्री जहाँ पे चीज़ और क्रीम बनाई जाती है। तो ये बोल रहे हैं कि अब मेरे पास एक काव है जो गुड अमाउंट ऑफ मिल्क देती है, और ये मिल्क ये कहाँ जाके बेचता है? उस फैक्ट्री में जहाँ पे क्रीम और चीज़ ये सब बनाया जाता है। तो इस काव का मिल्क यूज़ हो रहा है क्रीम बनाने के लिए। तो जब ये मिल्क वहाँ पे जाके फैक्ट्री में बेचता है ओल्ड क्रॉफ्टर, तो इसको वहाँ से क्या मिलती है? पेमेंट मिलती है, पैसा मिलता है, और यही अब वो करता है एज अ जॉब।
तो वो बता रहा है कि पिछले ही महीने उसने बहुत सारा मिल्क जो है कहाँ पर दिया है, उस फैक्ट्री में दिया है और वहाँ से उसको क्या मिला पेमेंट में, थर्टी क्रॉनर्स मिले। थर्टी क्रॉनर यानी कि क्रॉनर क्या होता है, करेंसी ऑफ स्वीडन। जैसे इंडिया की करेंसी है रुपीज़, वैसे ही स्वीडन की करेंसी है क्रॉनर्स। तो वहाँ पे उसको थर्टी क्रॉनर्स मिले पेमेंट में। तो ये जो सीक्रेट और कॉन्फिडेंशियल बातें हैं, अपने बिजनेस से रिलेटेड जो भी बातें, वो तक जो ओल्ड क्रॉफ्टर है वो किसको बता रहा था, अपने गेस्ट को, जो कि एक रैट ट्रैप सेलर था और उनके लिए स्ट्रेंजर था। The stranger must have seemed incredulous, for the old man got up and went to the window, took down a leather pouch which hung on a nail in the very window frame and picked out three wrinkled ten kroner bills. These he held up before the eyes of the, his guest, nodding knowingly, and then stuffed them back into the pouch. Incredulous का मतलब क्या होता है? अनबिलीविंग, जब हमें किसी चीज़ पर विश्वास नहीं होता है। और स्टफ्ड का मतलब क्या आता है? To fill up with something, यानी कि उसने जो भी चीज़ निकाली होगी वो वापस स्टफ कर दी, यानी वापस उस पाउच में डाल दी। ओके, तो यहाँ पे क्या बता रहा है, यहाँ पे बता रहा है कि जो स्ट्रेंजर है उसकी, यानी जो रैट ट्रैप सेलर है, जब उसकी शक्ल देखी ओल्ड क्रॉफ्टर ने, तो ओल्ड क्रॉफ्टर को लगा कि शायद इसको मेरी बात पे बिलीव नहीं हो रहा है कि मुझे थर्टी क्रॉनर्स मिले सिर्फ मिल्क बेचने पे। तो उसने क्या किया, अच्छा वो एक अपने घर की विंडो पे गया और यहाँ पे एक नेल, एक कील लगी हुई थी जिसमें क्या लगा था, एक पाउच टंगा हुआ था, एक लेदर पाउच, एक लेदर का छोटा सा पर्स लगा था। उसने वो निकाला और उसमें से वो थर्टी क्रॉनर्स के जो पैसे थे वो निकाल के किसको दिखाए, इस रैट ट्रैप सेलर को, ताकि शायद उसको बिलीव हो जाए कि देखो सच में मैंने काव से मिल्क बेच के जो है वो मैंने पैसे कमाए हैं। और ये जो पैसे थे वो किसके सामने उसने दिखाए, इस तरीके से उसने दिखाए रैट ट्रैप के सामने। और फिर वापस से उसने ये पैसे जो है पाउच में स्टफ कर दिए डाल के, और वापस से उसको हंग, हैंग कर दिया उसने इस विंडो की नेल पे। ओके, यानी कि वो अपने पैसे भी दिखा रहा है किसको, एक स्ट्रेंजर रैट ट्रैप सेलर को। The next day both men got up in good season. अब उस दिन रात हो गई, दोनों सो गए, और नेक्स्ट सुबह इन गुड सीजन यानी इन टाइमली मैनर, बिल्कुल जो रैट ट्रैप सेलर था और जो ओल्ड मैन था, ओल्ड क्रॉफ्टर था, दोनों टाइम पर उठ गए। The crofter was in a hurry to milk his cow and the other man probably thought he should not stay in bed when the head of the house has gotten up. तो अगले ही दिन सुबह को जैसे ही वो टाइम पर उठे तो जो क्रॉफ्टर था उसको अपनी काउ के पास जाना था, मिल्क निकालना था, क्योंकि ऑब्वियसली फैक्ट्री में जाके उसको वो टाइम पर सेल भी करना था। तो वो उठ के अपने काम पर चला गया और जो, जो आपका रैट ट्रैप सेलर है वो भी फिर उठ गया, क्योंकि उसने ये सोचा कि जब घर का ओनर उठ गया तो मैं ऐसे सोया रहूँ बहुत देर तक अच्छा नहीं लगेगा, तो वो भी टाइम पर उठ गया। They left the cottage at the same time, और दोनों अपने अपने काम के लिए सेम टाइम पर ही कॉटेज से निकले, यानी उस ग्रे वाले कॉटेज से निकले।
The crofter locked the door and put the key in his pocket. The man with the rat trap said goodbye and thank you, and thereupon each went his own way. तो क्रॉफ्टर ने क्या किया? क्रॉफ्टर ने घर के दरवाजे को लॉक कर दिया और चाबी अपने पॉकेट में रख के अपने काम पे चला गया। जो रैट ट्रैप सेलर है उसने भी thank you बोला, और क्यों? क्योंकि उसने उसको जगह दी रहने के लिए, खाना बनाया उसके लिए और अपना टबैको शेयर किया, और क्या किया, उसको उसके साथ गेम ऑफ कार्ड्स भी खेला उसने। तो इन सब अच्छी welcome के लिए उसने thank you बोला और फिर वो भी अपने रास्ते चला गया। तो दोनों अपने अपने रास्ते घर को लॉक करके चले गए। और घर को लॉक किसने किया? ओल्ड क्रॉफ्टर ने। But half an hour later the rat trap peddler stood again before the door. Peddler यानी कि सेलर, रैट ट्रैप सेलर। थोड़ी ही देर बाद, आधे घंटे बाद, जो रैट ट्रैप सेलर है वो फिर से उस ग्रे कॉटेज पर आया। He did not try to get in, however. He only went up to the window, smashed a pane, stuck in his hand and got hold of the pouch with the 30 kroner. Smashed का मतलब क्या होता है? बैडली ब्रोकन, बुरी तरीके से तोड़ना। तो उसने क्या किया, वो घर में दरवाजे से नहीं गया रैट ट्रैप सेलर, उसने क्या किया, वो विंडो तोड़ी, स्मैश किया ने तोड़ी, अपना हाथ डाला विंडो से और वो जो लेदर पाउच विंडो की नेल पे हैंग किया हुआ था वो उसने निकाला और धीरे से विंडो के बाहर उस पाउच को निकाल दिया जिसमें पैसे थे। He took the money and thrust it into his own pocket. उसने पाउच में से पैसे निकाले और सारे पैसे अपने पॉकेट में जल्दी से घुसा के ऐसे डाल दिए और वापस पाउच अपनी जगह पे अंदर विंडो से हाथ डाल के वहीं पे रख दिया उसने। Then he hung the leather pouch very carefully back in its place and went away. तो पाउच को वहां पे हैंग करके वो चुपचाप वहां से चला गया। As he walked along with the money in his pocket, he felt quite pleased with his smartness. तो जब उसने पैसे ले लिए, 30 क्रोनर के जो नोट्स हैं वो उसने ले लिए वहाँ से, वो वहाँ से चला गया। तो जैसे जैसे वो जाता जा रहा था अपने रास्ते पर, तो वो बहुत खुश था, बहुत प्लीज़ हो रहा था कि मैंने कितना स्मार्टनेस का काम किया है कि मैंने चुपचाप किसी के पैसे चुरा लिए। He realized of course that at first he dared not continue on the public highway but must turn off the road into the woods. तो उसने सोचा कि अब मैं जा तो रहा हूँ लेकिन मैं हाईवे से नहीं जाता हूँ, मैं वुड्स यानी जो फॉरेस्ट का, जो जंगल का रास्ता है वहाँ से जाता हूँ, क्योंकि अगर मैं हाईवे से जाऊँगा तो हो सकता है मैं पकड़ा जाऊँ, कोई मुझे पुलिस या कोई भी मुझे पकड़ सकता है मेरी चोरी के लिए। तो वो जंगल के रास्ते गया। During the first hours this caused him no difficulty. Later in the day it became worse, for it was a big and confusing forest which he had gotten into. तो जब उसने जंगल का रास्ता, जो फॉरेस्ट का रास्ता है वो स्टार्ट किया, तो इनिशियल यानी शुरुआत के जो कुछ आवर्स थे वो तो ठीक थे, सही रहे, लेकिन जब दिन का टाइम आया, वो, वो जो उसकी जो सिचुएशन थी बहुत वर्स्ट हो गई, यानी बदतर हो गई, क्योंकि वो जो फॉरेस्ट था वो बहुत बड़ा फॉरेस्ट था और बहुत घना जंगल था, बहुत कंफ्यूजिंग थे उसके रास्ते, और ये फंस गया था रैट ट्रैप सेलर उस फॉरेस्ट में।
He tried to be sure to walk in a definite direction, but the path twisted back and forth so strangely. तो उसने कोशिश की कि मैं एक डेफिनेट डायरेक्शन यानी एक सीधे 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 डायरेक्शन में जाऊँ, लेकिन वो जहाँ भी जा रहा था वो गोल घूम के वापस वहीं पहुँच रहा था, यानी कि वो गोल गोल ही घूम रहा था पूरे फॉरेस्ट में। He walked and walked without coming to the end of the wood, and finally he realized that he had only been walking around the same part of the forest. तो वो वॉक करते जा रहा था एक डायरेक्शन में और जहाँ तक जाते जा रहा था वुड का एंड या किनारा जो है, जो लास्ट एंड पॉइंट है वो आ ही नहीं रहा था। वो बस ऐसा लगा, और बाद में उसने रियलाइज़ किया कि वो सिर्फ चक्कर लगा रहा है, वो सिर्फ घूमे जा रहा है उसी वुड के पार्ट में, वो वहीं पर वहीं पर फंस चुका है, वो वुड के बाहर यानी फॉरेस्ट के बाहर नहीं जा पा रहा है। All at once he recalled his thoughts about the world and the trap. Now his own turn had come. He had let himself be fooled by a bait and had been caught. जब वो फाइनली घूम घूम के घूम घूम के फॉरेस्ट में बहुत थक गया तो उसको वापस अपने उन थॉट्स, उन ख्यालों के बारे में याद आया कि ये जो वर्ल्ड है ये एक, एक रैट ट्रैप है और इंसान इसमें दिए गए जितने भी बेट्स होते हैं उसको देखकर खुश हो जाता है और उससे अट्रैक्ट हो जाता है। तो वो सोचता है कि अब मेरी बारी आ गई, मैं भी उन पैसों को देख के अट्रैक्ट हो गया, यानी इस दुनिया ने मुझे एज अ बेट क्या दिखाया, वो थर्टी क्रोनर पैसों के नोट, और मैं एक माउस की तरह उन पैसों से अट्रैक्ट हो गया और मैंने ले लिए। और अब मैं कहाँ फंस गया हूँ, मैं इस फॉरेस्ट में फंस गया हूँ, क्योंकि मैं अगर हाईवे से जाता तो पुलिस शायद मुझे पकड़ लेती, इसलिए मैंने फॉरेस्ट का रास्ता चुना, और अब चुना है फॉरेस्ट का रास्ता चूज़ किया है तो क्या हो गया, वो फंस गया फॉरेस्ट में, गुम हो गया, कंफ्यूज हो गया। तो वो कहता है अब मेरी टर्न आ गई, अब मेरा, मेरी बारी आ गई कि मैं भी उस माउस की तरह रैट ट्रैप में फंस गया। The whole forest with its trunk and branches, its thickets had and fallen logs closed in upon him like an impenetrable prison from which he could never escape. Thickets का मतलब क्या होता है? A dense group of bushes, यानी बहुत घनी bushes, झाड़ियाँ, branches, उसे हम thickets कहते हैं। और इन impenetrable का मतलब होता है impossible to pass through और enter. तो ये इतने बड़े कंफ्यूजिंग जंगल में फंस गया था और क्या हो गया था, ये जो झाड़ियाँ थी, ये जो बुशेस थी, ये बहुत घने जंगल में ये फंस चुका था और ऐसा लग रहा था कि ये जंगल इम्पेनेट्रेबल है, यानी इससे बाहर वो कभी नहीं निकल पाएगा, बहुत बुरी तरीके से फंस गया है। It was late in December. Darkness was already descending over the forest. ये कौन से मंथ की बात हो रही है? दिसंबर मंथ की बात हो रही है, यानी विंटर सीजन की बात हो रही है, जहाँ पर बहुत ठंड होती है और दिन बहुत छोटे होते हैं और जो नाइट्स होती हैं वो लॉन्गर होती हैं विंटर सीजन में। तो वो कह रहा था, वो, वो बता रहे हैं कि जो दिसंबर का महीना था जब वो इस फॉरेस्ट में फंस गया था, तो जो डार्कनेस थी, जो अंधेरा था, वो जल्दी होता जा रहा था, क्योंकि डे टाइम, अ, स्मॉल होता है, नाइट्स जल्दी आ जाती है विंटर में।
This increased the danger and increased also his gloom and despair. Gloom यानी कि सैडनेस, दुख, और डिस्पेयर यानी कि होपलेसनेस, यानी अब उसके अंदर कोई उम्मीद नहीं बची थी। तो जैसे जैसे अंधेरा होता है तो हमारे लिए कोई रास्ता ढूंढना और डिफिकल्ट होता है, क्योंकि डे लाइट में हमें सब क्लियरली दिखता है, लेकिन नाइट में क्या हो गया था, नाइट में उसको डेंजर उसका और बढ़ते जा रहा था। क्यों? क्योंकि अब रात में और उसको रास्ता क्लियरली नहीं दिखेगा, प्लस वो एक फॉरेस्ट है, एक जंगल था, तो वाइल्ड एनिमल्स का भी डर था। ये सब चीज़ें सोच सोच के उसकी सैडनेस और उसकी उम्मीद जो थी सब खत्म होती जा रही थी। Finally he saw no way out and he sank down on the ground, tired to death, thinking that this is his last moment had come. ये सब चीज़ें सोच के वो बहुत थक गया और ज़मीन पे संक हो गया, यानी ज़मीन पे अपने आप को उसने गिरा दिया। और वो इतना थक चुका था कि उसको लग रहा था कि अब उसकी लिटरली डेथ हो जाएगी, उसकी मौत हो जाएगी। और उसने क्या सोचा कि उसकी ज़िंदगी का लास्ट मोमेंट आ गया और वो लिटरली अब मरने वाला है। But just as he laid his head on the ground he heard a sound, a hard regular thumping. जैसे ही वो ज़मीन पर लेटा, उसने अपना सर रखा ही था अभी ज़मीन पे, उसको बहुत ज़ोर ज़ोर से थम्पिंग की आवाज़ आई। थम्पिंग क्या होता है? The sound of some heavy objects beating. जब किसी हैवी ऑब्जेक्ट को हैमर मार मार के बीट किया जाता है, यानी कि उसको फ्लैट किया जाता है, उसे हम थम्पिंग कहते हैं। और थम्पिंग बेसिकली आवाज़ होती है आयन। जब लोहे को, लोहे के पीसेस को आयन से हिट कर करके उसको फ्लैट करते हैं, उस आवाज़ को थम्पिंग कहते हैं। तो उसे ये आयरन की थम्पिंग की आवाज़ आ रही, आने लगी एकदम। There was no doubt as to what that was. He raised himself. Those are the hammer strokes from an iron mill, he thought. तो जैसे ही उसको ये आवाज़ आई वो समझ गया कि ये किस चीज़ की आवाज़ है, और उसके अंदर कुछ होप, कुछ उम्मीद आई कि चलो, मतलब अगर ये आवाज़ आ रही है यानी आसपास एक आयरन मिल है और उसमें कुछ लोग भी होंगे। और ये जो थम्पिंग होती है वो इस तरीके से होती है। ये आयरन का पीस इस मैन ने यहाँ पे रखा हुआ है, इस चीज़ को हम क्या कहते हैं, एनविल कहते हैं। ये एक बड़ा सा लोहे का पीस होता है जिसके ऊपर छोटे-छोटे इस तरीके के आयरन के पीसेस रखे जाते हैं और हैमर से उसको बीट कर करके फ्लैट किया जाता है। तो बस इस घने जंगल में वो उठा और उस आवाज़ को फॉलो करते हुए वहाँ पहुँचा। There must be people nearby. तो उसने सोचा अगर आवाज़ आ रही है यानी लोग भी होंगे। He summoned all his strength, got up and staggered in the direction of the sound. Summoned यानी कि gathered and staggered यानी कि टू वॉक विद डिफिकल्टी. तो जो उसकी पूरी बॉडी में एनर्जी खत्म हो गई थी, उसने अपनी पूरी एनर्जी वापस इकट्ठा करी, उठा और मुश्किलों से चल चल के, थकावट में चल चल के फाइनली उस आयरन मिल तक पहुंचा जहां से ये आवाज़ आ रही थी।
The Ramjo, uh, the Ramzo Iron Works, which are now closed down, were not so long ago. A large plant with smelter, rolling mill and forge. तो यहाँ पे ये कौन बोल रहा है? ये हमारी ऑथर बोल रही हैं। वो कह रही हैं कि उनकी जब इन्होंने प्रेजेंट में ये स्टोरी लिखी थी तब की बात है। तो जब ये अपनी स्टोरी लिख रही थी ये वाली, तो वो कह रही है कि जो आयरन मिल है, बड़ी सी मिल थी, लार्ज प्लांट, यानी ये बहुत बड़ी फैक्ट्री थी, ये अब बंद हो चुकी है। लेकिन जब ये चालू थी, when this factory was in work, काम होता था यहाँ पे, तो यहाँ पर एक स्मेल्टर था, एक रोलिंग मिल थी और एक फॉर्ज था। स्मेल्टर क्या होता है? A machine in which metal is melted to form into shape. तो एक ऐसी मशीन जिसमें मशीन जिसमें मेटल को, लोहे को या किसी भी मेटेलिक थिंग को मेल्ट किया जाता है, पिघलाया जाता है और फिर उसको शेप दिया जाता है। तो वहाँ पर ये स्मेल्टर नाम की मशीन भी थी इस रैमजो आयरन वर्क्स में। वहाँ पे रोलिंग मिल भी थी। रोलिंग मिल क्या होता है? Machine to roll metal into sheets. तो एक ऐसी मशीन जिसमें मेटल को रोल कर करके लंबी लंबी शीट्स में बनाते हैं हम। और वहाँ पे एक फॉर्ज भी था। फॉर्ज यानी furnace where metal is heated. तो फॉर्ज या कि यानी कि फर्नेंस यानी कि एक छोटा सा एरिया जहाँ पे बहुत सारी फायर होती है, आग होती है, और वहाँ पे मेटल को एक आप किसी टोंग या चिमटे से पकड़ के इस तरीके से आप उसको पूरा मेटल को पिघलाते हो, पूरा मेल्ट करते हो। तो ये एक बड़ी सी मशीन थी, वहाँ पे एक फैक्ट्री थी आयरन मिल जिसका नाम था रैमजो आयरन वर्क, और यहाँ पे ये स्मेल्टर, रोलिंग मिल और फॉर्ज भी था। In the summer time, long lines of heavily loaded barges and scows slid down the canal, which led to a large inland lake. And in the winter time, the roads near the mill were black from all the coal dust which sifted down from the big charcoal crates. तो वो बता रहे हैं कि जहाँ पे ये आयरन मिल थी उसी के पास में एक इस तरीके से नदी बहती थी, एक कनाल था। ओके, तो वो बता रहे हैं कि समर टाइम जब होता था, जब गर्मियों का टाइम होता था, तो वहाँ पे बार्जेस और स्काउस चलते थे और उसी में ही पूरा कोल ट्रांसपोर्ट करके मिल तक लाया जाता था। बार्जेस एंड स्काउस क्या होते हैं? इस तरीके की बोट्स होती हैं, ऐसी फ्लैट बोट्स होती हैं जिसमें कोल रख के या चारकोल रख के या जितना भी सामान और गुड्स होते हैं उसको रख के ट्रांसपोर्टेशन किया जाता था हर जगह से। लेकिन जब विंट और इस लेक का नाम क्या है? इस लेक का नाम था इनलैंड लेक, ओके। और जब विंटर टाइम आता था, जब सर्दियों का मौसम आता था, तो जितना भी पानी होता था यहाँ पे वो जम जाता था, यानी बर्फ़ जम जाती थी। तो ये ट्रांसपोर्टेशन कैसे होता था, सामानों को इधर से उधर कैसे पहुंचाया जाता था? तो तब क्या यूज़ होते थे? तब जो रोड्स होते थे, रास्ते होते थे, वो यूज़ होते थे। और क्या होता था वहाँ पे, इस तरीके की चारकोल क्रेट्स होती थी, इस तरीके की क्रेट्स होती थी। इन क्रेट्स में सारा कोल, सारा सामान रख के रोड से यानी लैंड से ट्रांसपोर्ट किया जाता था एक जगह से दूसरी जगह, जिसकी वजह से जो पूरा डस्ट होती थी, कोल का काला काला कोल जैसा जो डस्ट होती थी वो रोड पे गिरती थी और पूरे रोड्स कैसे हो जाते थे, ब्लैक कलर के हो जाते थे। ओके, तो इस तरीके का उन्होंने आपको डिस्क्रिप्शन बताया है, किसके पास, आयरन मिल के आसपास का description. During one of the long dark evenings just before Christmas, the master smith and his helper sat in the dark forge near the furnace waiting for the pig iron which had been put in the fire to be ready to put on the anvil. Pig iron क्या होता है? Raw form of iron, लोहे का रॉ फॉर्म, अभी क्रूड फॉर्म में, उसे हम पिग आयरन कहते हैं। और एनविल का मतलब क्या होता है? एनविल का मतलब एक heavy iron block with a flat top on which metal can be hammered and shaped. तो जो आप ये पिक्चर यहाँ पे देख रहे हैं, ये है एक एनविल, ये एक एनविल की इमेज है। तो ये एक बड़ा सा लोहे का पीस होता है जिसका जो टॉप एरिया होता है वो फ्लैट होता है और इसी के ऊपर मेटल के जो पीसेस होते हैं वो रखे जाते हैं और हैमर यानी हथौड़ा मार मार के उनको फ्लैट किया जाता है। तो यहाँ ये बता रहे हैं कि वो आयरन मिल में कौन कौन था। तो उस आयरन मिल में डार्क इवनिंग हो रही थी उस वक्त, यानी शाम में अंधेरे का टाइम हो रहा था और ये वो टाइम था जो क्रिसमस के पहले का टाइम होता है, दिसंबर का मंथ था, तो क्रिसमस का ही महीना चल रहा था और क्रिसमस के कुछ दिन पहले की ये बात है। वहाँ पर कौन था? मास्टर स्मिथ, यानी कि लोहार, जो लोहा तोड़ता है, काटता है, उसको बनाता है, उसे मास्टर स्मिथ कहते हैं। वहाँ पर इस आयरन मिल में ये मास्टर स्मिथ काम कर रहा था और वो अपने हेल्पर के साथ वहाँ पर बैठा हुआ था एक डार्क फॉर्ज में। डार्क फॉर्ज यानी कि एक फर्नेस में जहाँ पे काफ़ी आग जलती रहती है और लोग वहाँ पे स्टिक से मेटल को मेल्ट करते हैं। Okay, near the furnace waiting for the pig iron which had been put into the fire. तो वो क्यों वेट कर रहे थे वहाँ बैठ के? आयरन मिल में अंदर कौन कौन था? ब्लैकस्मिथ यानी लोहार था, उसका हेल्पर था, दोनों बैठे हुए थे किसके सामने? एक फॉर्ज, एक फर्नेस के सामने, आग वाली जगह के सामने। और वो लोग वेट कर रहे थे कि जो पिग आयरन, जो रॉ आयरन उन्होंने आग में, फायर में रखा हुआ है, उसके मेल्ट होने का वेट कर रहे थे, ताकि फिर उस मेल्टेड आयरन को किस पे रखा जाए, एनविल पर रखा जाए और हैमर मार के उसको शीट्स में कन्वर्ट किया जाए। तो वहाँ पे अंदर कौन कौन था? वहाँ पे अंदर ब्लैकस्मिथ था और उसका हेल्पर बैठा था।
Every now and then one of them got up to stir the glowing. ये जो आप इमेज देख रहे हैं यहाँ पे, ऐसा ही होता है फर्नेस। इसी तरह फायर में इस तरीके से हाथ में जो एक स्टिक है इस इंसान के, उस स्टिक से पकड़ के मेटल को इस तरीके से मेल्ट किया जाता है। Glowing mass with a long iron bar, returning in a few moments dripping with perspiration, though as was the custom they wore nothing but a long shirt and a pair of wooden shoes. Okay, तो वो बता रहे हैं कि अंदर क्या हो रहा था आयरन मिल में, अंदर एक एक करके बारी बारी करके पहले आयरन स्मिथ और बाद में कौन उसका हेल्पर, धीरे धीरे एक स्टिक से जा रहे थे और उसको घुमा के आ रहे थे, उसको मूव करके आ रहे थे पिग आयरन को, ताकि वो जल्दी से मेल्ट हो जाए। और जब वो वापस आते थे तो वो they were dripping with perspiration, क्योंकि वो जो रूम था वहाँ पे बहुत हाई टेम्परेचर्स होते हैं, तो जब वो लौटते थे वापस तो पूरे पसीने में हो जाते थे और पसीना उनके पूरी बॉडी से बहता था। और उनका कस्टम था कि वो क्या पहनते थे, एक लंबी सी शर्ट पहनते थे और वुडन शूज़ यानी कि लकड़ी के जूते पहना करते थे। कौन? आयरन स्मिथ और उसका helper. All the time there were many sounds to be heard in the forge. पूरी फॉर्ज, पूरी फर्नेस में से हमेशा आवाज़ें आती रहती थी अलग अलग तरीके की। कैसी आवाज़ें होती थी? The big bellows groaned and burning coal cracked. Bellows क्या होता है? A device with an air bag to emit air when the two handles are squeezed into fire. तो ये जो आप पिक्चर देख रहे हैं, ये पिक्चर है एक बेलो की। तो ऐसा बोला जाता है कि जब फर्नेस, जब जहाँ पे आग जल रही होती है, आप वहाँ पे फूंक मारोगे, ब्लो करोगे, जैसे आपने ब्लो किया तो उसमें से और तेज़ बढ़ती है आग और कोल के क्रैकल होने की आवाज़ आती है। तो उस ज़माने में ये बेलो यूज़ किया जाता था। यहाँ पे दो हैंडल्स होते हैं, एक ये रहा और एक ये रहा। इन दोनों हैंडल्स को पकड़ के स्क्वीज़ करते हैं, दोनों को पास में लाते हैं। जब हम स्क्वीज़ करते हैं, पास में लाते हैं दोनों हैंडल्स को, तो यहाँ से एयर निकलती है, यहाँ से एयर। तो वो लोग क्या करते थे, बेलो यूज़ करते थे इस तरीके से, और उसमें से जो हवा निकलती थी वो पूरी अंदर फायर में वो लोग डालते थे ताकि वहाँ से कोल और तड़के और उसके तड़कने की, क्रैकल होने की आवाज़ आती थी। The fire boy shoveled charcoal into the maw of the furnace with a great deal of clatter. Shoveled यानी कि शावल्ड, ये जो आप देख रहे हैं ये लोहे का ये एक जो इंस्ट्रूमेंट है, इसे हम कहते हैं शावल। और शावल का मतलब होता है मूव करना। तो बार बार जो वहाँ पे फायर बॉय था, जो आग के सामने काम कर रहा था, वो क्या कर रहा था, शावल यूज़ करके बार बार उसको घुमा रहा था, उसको टर्न कर रहा था ताकि आग और तेज़ होए।
और वो कहाँ करता था? बिल्कुल फर्नेंस के मौ यानी उसके माउथ में, यानी कि जहाँ एंट्रेंस थी फर्नेंस की वहीं से वो शावल से बार बार घुमाता था। और फिर बहुत क्लैटर होती थी, यानी कि बहुत बैंग होती थी, बहुत ज़्यादा आग के चारकोल के तड़कने की आवाज़ आती थी। तो पहली आवाज़ वहाँ किस चीज़ की आ रही थी? बेलोस की, इसकी, और दूसरी शावल से जब पूरे फर्नेंस का कोल इधर उधर करते थे तो और कोल तड़कने की, क्रैक होने की आवाज़ आती थी। सेकंड आवाज़ ये आ रही थी उस आयरन मिल में से। Outside roared the waterfall and the sharp north wind whipped the rain against the brick tiled roof. Whipped का मतलब क्या होता है? Here to hit someone. तो वो बोल रहे हैं कि तीसरी आवाज़ क्या आ रही थी? तीसरी आवाज़ ये थी कि उस आयरन मिल के पास में एक वाटरफॉल था, एक झरना था, और जिस वजह से एक वहाँ पर और वहाँ पे बारिश भी हो रही थी, यानी कि रेन हो रही थी, और जो आयरन मिल की रूफ थी, जो छत थी, वो ब्रिक टाइल्ड रूफ थी, यानी कि ऊपर टाइल्स लगे थे और ब्रिक्स यानी ईंटें लगी हुई थी। तो जब बारिश हो रही थी तो रूफ यानी कि आयरन मिल की जो छत है उसके ऊपर बारिश गिरने की तेज़ तेज़ आवाज़ भी आ रही थी। तो वहाँ पे बेलोस की आवाज़ थी, वहाँ पर शावल की आवाज़ थी, वहाँ पर वाटरफॉल की आवाज़ आ रही थी। वहाँ पर फोर्थ आवाज़ किसकी थी? जो बारिश आ रही थी और ब्रिक्स पे हिट हो रही थी बारिश, तो बारिश गिरने की आवाज़ उनकी छत पे, तो ये बहुत सारी आवाज़ें हो रही थी वहाँ पर। उस आयरन मिल की उसकी आवाज़ों के बारे में मैं यहाँ बता रही हूँ आपको, जिस आयरन मिल की आवाज़ें रैट ट्रैप सेलर ने सुनी थी, क्योंकि वो अब इस आयरन मिल में इस आवाज़ों को फॉलो करते हुए यहाँ इन आयरन मिल पहुँच रहा है। It was probably on account of all this noise that the blacksmith did not notice that a man had opened the gate and entered the forge until he stood close up to the furnace. क्योंकि इतनी सारी आवाज़ें हो रही थी वहाँ पे आयरन मिल में, तो इसीलिए जो वहाँ पे ब्लैकस्मिथ था, जो वहाँ पे लोहार था, उसने नोटिस ही नहीं किया कि एक रैट ट्रैप सेलर आया है दरवाज़ा खोल के अंदर, और उसको उसने नोटिस भी नहीं किया। जब तक रैट ट्रैप सेलर फर्नेंस यानी आग के बहुत सामने जाके खड़ा नहीं हो गया, तब तक ब्लैकस्मिथ ने नहीं आइडेंटिफाई की आइडेंटिफाई किया कि यहाँ अंदर कोई स्ट्रेंजर आया है। Surely it was nothing unusual for poor vagabonds without any better shelter for the night to be attracted to the forge by the glow of light which escaped through the sooty panes. अब सूटी पेन्स क्या होता है? सूटी पेन्स मतलब window panes covered in soot black powder produced when the coal or wood is burned. जब कोल और वुड को साथ में बर्न करते हैं, जलाया जाता है, तो आखिरी में एक पाउडर जैसा सब्सटेंस बचता है जो कि ब्लैक कलर का डस्टी सब्सटेंस होता है, डस्ट जैसा होता है।
और जो आयरन मिल की वहाँ पे विंडोज़ थी, वहाँ पे अंदर क्या जम गई थी विंडोज़ पे, ये पूरी जो डस्ट थी इस तरीके से जम गई थी यहाँ पे। तो पेन्स यानी कि विंडोज़ एंड सूटी पेन्स यानी कि कोल और वुड को जला के जो पाउडर निकलता है वो पाउडर उनकी विंडोज़ पे इस तरीके से डस्ट जैसे जम गया था। तो यहाँ पे वो बता रही हैं ऑथर कि ये बहुत नॉर्मल सी बात थी, ये बहुत यूजुअल सी कॉमन सी बात थी ब्लैकस्मिथ के लिए कि इस तरीके के जो वेगाबॉन्ड्स होते हैं, जो इधर उधर भटकने वाले भिखारी होते हैं, वो कई बार उनकी इस आयरन मिल में इस तरीके से आ जाते थे जब उनको सूटी पेन्स यानी डस्ट वाली विंडोज़ के बीच में से दिखता था कि अंदर फॉर्ज है, यानी अंदर कुछ आग जल रही है, तो हीट लेने के लिए विंटर के मौसम में और शेल्टर लेने के लिए वो इस तरीके से कई वेगाबॉन्ड्स वहाँ पे आ जाते थे, जैसा एक ये रैट ट्रैप सेलर भी आ गया था। And to came in come in the warm themselves in front of the fire. तो ये लोग अंदर अपने आप को वार्म करने आते थे क्योंकि विंटर सीजन चल रहा है। The blacksmiths glanced only casually and indifferently at the intruder. Indifferently यानी कि विथ लैक ऑफ इंटरेस्ट, और इंट्रूडर यानी कि a person who enters a place without permission. तो जैसे ही ये रैट ट्रैप सेलर अंदर आया तो जो ब्लैकस्मिथ था, जो लोहार वहाँ काम, काम कर रहा था, उसने इनडिफरेंटली देखा, यानी उसको बस काम करते करते ऐसे देखा और वापस अपना काम करने लग गया, क्योंकि उसको इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं था, उसको लग रहा था कोई भिखारी आ गया ऐसी शेल्टर लेने के लिए। और वो इंट्रूडर किसको बोल रहे हैं, इस रैट ट्रैप सेलर को, कि एक ऐसा इंसान था कि जो बिना परमिशन के अंदर आ गया है, तो ठीक है इसको ऐसे ही देखो और वो वहाँ बैठा रहे। तो ज़्यादा ब्लैकस्मिथ ने इसको ध्यान नहीं दिया और इसको इससे कोई बात नहीं करी। He looked the way people of his type usually did, with a long beard, dirty, ragged, and with a bunch of rat traps dangling on his chest. तो ब्लैकस्मिथ को कैसा दिख रहा था ये रैट ट्रैप सेलर, जैसे नॉर्मली इस टाइप के हर आदमी दिखते। उसने रैग्स यानी फटे पुराने कपड़े पहने हुए थे, लंबी सी बियर्ड थी, इसकी दाढ़ी थी, बहुत डर्टी यानी अनटाइडी लग रहा था वो, और बहुत सारे रैट ट्रैप्स उसने बांध के अपने गले में उसके डैंगल हो रहे थे, यानी कि लटक रहे थे, हैंग हो रहे थे। He asked permission to stay and the master blacksmith nodded a haughty consent without honoring him with a single word. तो जो रैट ट्रैप सेलर था उसने ब्लैकस्मिथ से परमिशन ली कि क्या वो एक रात के लिए यहाँ पे शेल्टर ले ले, तो ब्लैकस्मिथ ने नॉड किया यानी अपना सर हिलाया और हॉटी कंसेंट यानी बहुत एरोगेंट तरीके से, बहुत गंदी तरीके से उसको बोल दिया हाँ हाँ भाई रह लो तुम, एक रात के लिए तुम्हें यहाँ पे रहना है तो। और उसने एक वर्ड भी नहीं बात करी, बस अपना सर हिला लिया बहुत एरोगेंट तरीके से। The tramp did not say anything either. Tramp यानी कि वही वैगाबॉन्ड या वॉन्डरर, यानी वही रैट ट्रैप सेलर जो इधर उधर भटकते। तो उसने ब्लैकस्मिथ्स ने उसने उससे बात नहीं करी तो उसने भी कोई बात नहीं करी उनसे। He had not come there to talk but only to warm himself and sleep. तो वो यहाँ पे वैसे भी किसी से बातचीत करने नहीं आया था रैट ट्रैप सेलर, वो तो अपने आप को रेस्ट करने के लिए आया था क्योंकि वो बहुत टायर्ड था, बहुत थक गया था जंगल में घूम घूम के और उससे बहुत तेज़ नींद आ रही थी और क्योंकि ठंड का मौसम था तो फॉर्ज जहाँ पे बहुत हाई टेम्परेचर होता है, जहाँ पे हॉट टेम्परेचर होता है, तो वहाँ पे वो अपने आप को वार्म करने के लिए आया था। In those days, the Ramsloh Iron Mill was owned by a very prominent iron master whose greatest ambition was to ship out good iron to the market. Prominent का मतलब क्या होता है? फेमस या फिर कोई रिच पर्सन। तो रैम्सलो आयरन वर्क्स जो थी, जो ये मिल थी, जो ये फैक्ट्री थी, उसके ओनर एक बहुत फेमस आयरन मास्टर थे। उनका लाइफ में एम सिर्फ ये था कि, और उनका एम्बिशन ये था कि वो गुड क्वालिटी ऑफ आयरन को मार्केट में बेचे। उनकी फैक्ट्री से जो भी लोहा निकल के जा रहा है वो गुड क्वालिटी का निकले और वही मार्केट में सेल करें वो। He watched both night and day to see that the work has done as well as possible. And at this time, very moment he came into the forge on one of his nightly rounds of inspection. क्योंकि उनको अच्छी क्वालिटी का आयरन चाहिए रहता था अपनी फैक्ट्री में से हमेशा, इसलिए वो दिन और रात हमेशा चेक करते रहते थे कि काम ठीक से हो रहा है कि नहीं हो रहा है फैक्ट्री में। और जिस दिन ये रैट ट्रैप सेलर जो था वहाँ पे एक, एक नाइट के लिए शेल्टर लेने आया था, उस दिन भी जो ये फेमस ओनर थे आयरन मास्टर, वो भी वहाँ पर आए इंस्पेक्शन के लिए, यानी कि चेक करने के लिए लोगों को और सुपरवाइज करने के लिए कि ये लोग अच्छे से काम कर रहे हैं नहीं कर रहे। तो बेसिकली वो एक राउंड पे आए थे काम चेक करने के लिए। Naturally, the first thing he he saw was a tall ragamuffin who had eased his way so close to the furnace that steam rose from his wet rags. Ragamuffin यानी कि a person in rags, यानी जो इंसान फटे पुराने कपड़े पहना हुआ है उसको हम रैगामफिन कहते हैं। तो जैसे ही जो आयरन मास्टर थे, जो ओनर थे फैक्ट्री के, वो एंटर हुए फैक्ट्री में, तो उन्होंने सबसे पहली चीज़ क्या देखी, इस रैगामफिन को देखा, जो कि रैगामफिन यानी इस, इस इंसान को देखा जो फटे पुराने कपड़े पहना हुआ था और इतने पास था वो फर्नेस के, यानी जहाँ पे वो फायर जल रही थी इतने पास था कि वहाँ से उसकी बॉडी पे जो स्टीम निकल रही थी वो भी विजिबल थी, क्योंकि उसके कपड़े गीले हो गए थे क्योंकि वहाँ से पसीना आ रहा था, उसे स्टीम निकल रही थी। तो सबसे पहले आयरन मास्टर ने घुसते से फैक्ट्री में रैट, रैट, रैट ट्रैप सेलर को नोटिस किया। The iron master did not follow the example of blacksmith, who had hardly deigned to look at the stranger. Deigned का मतलब क्या होता है? Do something that one considers to be beneath one's dignity. यानी कि जैसे ही आयरन मास्टर आए, उन्होंने सबसे पहले नोटिस किया रैट ट्रैप सेलर को। उन्होंने ब्लैकस्मिथ जो लोहार वहाँ काम कर रहा था उसके एग्जाम्पल को फॉलो नहीं किया, क्योंकि लोहार ने, ब्लैकस्मिथ ने क्या किया, बिल्कुल भी अच्छे से बात नहीं करी, ना ही वेलकम किया इस रैट ट्रैप सेलर का। बहुत एरोगेंटली उसने इसको ट्रीट किया कि सर हिला के बोल दिया कि हाँ भाई ले लो तुम एक रात के लिए यहाँ पे शेल्टर। तो उसने ऐसा क्यों किया ब्लैक स्मिथ ने? क्योंकि वो डेन कर रहा था, यानी उसको लग रहा था कि ये तो कोई भिखारी आ गया और इससे बात करना मेरी ऑनर, मेरी रिस्पेक्ट के खिलाफ होगा, ऐसे नीचे और लो कैटेगरी वाले लोगों से मुझे बात करने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। लेकिन जो ओनर था आयरन मास्टर उस पूरी फैक्ट्री का, उसने ब्लैक स्मिथ जैसे नहीं किया, वो उसके पास गया। He walked close up to him, looked him over very carefully, then tore off his slouch hat to get a better view of his face. तो ये जो रैट ट्रैप सेलर था ये फर्नेस के पास में सो रहा था और उसने अपनी हैट को अपने मुंह से अपने मुंह पर कवर करके रखा था और आराम से सो रहा था। तो ये जो ओनर आयरन मास्टर हैं ये गए वहाँ पर और उन्होंने उसकी हैट, स्लाउच हैट यानी कि hat bent on side of the heat, तो उन्होंने ये साइड से उसकी हैट हटाई ताकि वो क्लियरली उसका फेस देख पाए कि ये कौन सो रहा है यहाँ पर। But of course it is you, Nils Olaf, he said, how you do look. तो अब क्या हुआ, अब जो ओनर है आयरन मास्टर है, उन्होंने जब देखा इस रैट ट्रैप सेलर को तो उन्हें लगा कि ये इनके कोई पुराने जानने पहचानने वाले फ्रेंड है जिनका नाम है निल्स ओलफ। तो उन्हें वो देख के कंफ्यूज हो गए रैट ट्रैप सेलर को और उन्हें लगा कि ये तो इनका कोई पुराना फ्रेंड है जिसका नाम निल्स ओलफ है। तो उन्होंने बोला but of course it's you, अरे ये तो तुम हो निल्स ओलफ, कैसे हो तुम और ये अपना तुमने क्या हाल बना के रखा है, तुम कैसे लग रहे हो। तो उन्होंने कंफ्यूज होके उसको अपना पुराना फ्रेंड समझ लिया इस रैट ट्रैप सेलर को। The man with the rat traps had never seen, had never before seen the Iron Master at the Ramsloh and did not even know what his name was. तो जो रैट ट्रैप सेलर था उसने इस आयरन मास्टर को, ओनर को कभी भी अपनी लाइफ में नहीं देखा था और इसको जानता भी नहीं था कि ये कौन है और इनका क्या नाम है। But it occurred to him that if the fine gentleman thought he was an old acquaintance, he might perhaps throw him a couple of kroner. Acquaintance यानी कॉन्टैक्ट, पुराने जानने पहचानने वाले कोई लोग। तो यहाँ पे रैट ट्रैप सेलर ने जानता तो नहीं था इस ओनर को, लेकिन इसने सोचा कि क्योंकि ये आयरन मास्टर मुझे अपना कोई पुराना फ्रेंड समझ रहा है और मुझसे इतनी अच्छे से बात कर रहा है, तो हो सकता है मेरी ये फटी पुराने कपड़े देख के और मेरी हालत देख के ये मुझे कुछ क्रोनर्स दे दे, यानी कि मुझे कुछ मनी, कुछ पैसा दे देगा मुझे। Therefore he did not want to undeceive him all at once. Undeceive means to tell someone that his belief is mistaken. तो इसी पैसे की लालच में जो रैट ट्रैप सेलर है उसने आयरन मास्टर को बताया ही नहीं कि मैं कौन हूँ या आप मुझे गलत समझ रहे हैं, मैं तो आपके जानने पहचानने वाला इंसान नहीं हूँ। Okay, Yes, God knows things have gone downhill with me, he said. Downhill यानी फ्रॉम बैड टू वर्स्ट, यानी बद से बदतर। तो यहाँ पे क्या बहुत स्मार्टली प्ले कर रहा है रैट ट्रैप सेलर। उसने बताया ही नहीं उनको कि भाई मैं आपके जानने पहचानने वाला नहीं हूँ और मैं कौन हूँ, भाई मैं उस वो ये प्रिटेंड कर रहा था मैं वो ही हूँ आपका फ्रेंड जो आप समझ रहे हो मुझे, क्योंकि उसको पैसे की लालच थी, उसने उसको नहीं बताया। फिर वो क्या बोलता है कि हाँ मेरे साथ चीज़ें डाउनहिल हो गई, यानी मेरे मेरे जो जो मैं काम करता था वो मेरे मेरे साथ बद से बदतर हो गया, इसलिए मेरी ऐसी हालत है, मैं फटे पुराने कपड़ों में हूँ। सो चिल्ड्रन, यहाँ पे इस चैप्टर का जो पार्ट वन है वो मैं ख़त्म करती हूँ, क्योंकि मैंने इस चैप्टर को टू पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है। फर्स्ट पार्ट हम यहाँ पे ख़त्म करते हैं और आगे का आपको अगर चैप्टर समझना है, समझना क्या समझना ही है, देखना ही है आपको, तो उसके लिए स्टे ट्यून, क्योंकि मैं कंटिन्यू करूँगी इसके बाद इस चैप्टर का पार्ट नंबर टू। तब तक के लिए bye bye and take care.